जय Shri Krishna friends, welcome to Radha Krishna kitchen. मैं हूँ जयश्री पवार और मैं आज आपके लिए लाई हूँ बिल्कुल नया वीडियो। तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो आज हम हमारे मूंगफली को खाद डालने वाले हैं क्योंकि ये उसके लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। और हमने पहले इसको गोबर की खाद डाली थी, लेकिन अभी वो थोड़े से बड़ा होने के बाद इसको थोड़ी सी फर्टिलाइज़र्स भी देने होते हैं जो सैनिक होते हैं। ये सही मायने में हम लोग ज़ीरो बजट से खेती तक लाने वाले हैं, लेकिन अभी इन खेतों को ना बहुत सी आदत हो गई है और मुझसे बाल्टी भी गिर गई और क्योंकि ये जली हुई थी, टूट गई थी, तो मुझसे फिसल गई हाथ से और ये टूट गई। आ, मतलब टूट टूटने से ये गिर गई और मैंने फिर वो बाकी भर दिया और यहाँ से ज़्यादा हो जाएगा एक जगह, तो इसलिए मैंने इधर उधर वो मिट्टी के साथ डाल दिया ताकि वो और ज़्यादा, और यदि मैं इसे और जगह नहीं डालूँगी, यही रखूँ रहने दूँगी, तो जब इसको हम पानी भरेंगे तो जिसको ज़्यादा हो गया वो पूरा जल जाएगा। क्यों इसीलिए हम इसे बस थोड़ा थोड़ा डालते हैं, इसको हम ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं डालते। जो ज़्यादा मात्रा में फर्टिलाइज़र्स देते हैं वो सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता, लेकिन हम ये बहुत लिमिटेड मात्रा में डालते हैं। और ये अभी हम बस थोड़ा थोड़ा डाल रहे हैं ताकि वो बहुत अच्छे से ग्रो करे। और इससे लेकिन जब भी हम बचपन से ऐसे पौधों को खाद डालते हैं ना, तो हमको लगता है कि हम जैसे कि हमारे गांव में ना इंडियन मतलब भारतीय बैठक से बैठ खाना बैठ के शादी और प्रोग्राम्स में खाया जाता है। सब बैठते हैं नीचे और फिर उसको परोसते हैं। तो जब भी हम ऐसे खा खेत में खाना परोसते हैं, मतलब खाद डालते हैं, तो हमको लगता है कि हम उनको जैसे पंगत में सब बैठे हुए हैं भंडारे के और हम लोग उसको बांट रहे हैं कि गुलाब जाम, पूरी, हलवा, शीरा ऐसा ऐसे दे डालते हुए। लेकिन मेरी बाल्टी टूट गई, मेरे पापा ने देख लिया था तो उन्होंने अच्छी वाली बाल्टी लाई। फिर फिर मैंने उस उन्होंने पकड़ा और हमने चेंज कर दिया ताकि ये मुझे दिक्कत ना हो, क्योंकि ऐसे हाथ में पकड़ने से दर्द होता है और ऐसे पकड़ेंगे उसको ऊपर से तो वो आसानी होती है, इसीलिए। तो मैं बता रही थी ना कि जैसे कि हमें लगता है कि जैसे हम डालते हैं इनको तो लगता है कि ये ऐसे हम बूंदी, हलवा, पूरी, सब्जी ऐसे देते हैं सबको, ऐसा लगता है कि। और अभी ये कोरोना के बच्चे ने तो सब के शादी ब्याह और बाकी प्रोग्राम्स भी कैंसिल हो गए, अपने अपने घर में सब कैद हो गए, फिर से लॉकडाउन लग गया है महाराष्ट्र में भी तो। और इस वजह से सा अभी खुद बनाओ और खुद खाओ, ऐसे शादी ब्याह में जाना वो सब बंद हो गया। और अभी शाम के साढ़े पाँच बजे है और सूरज भी ढलने वाला है, तो मौसम बहुत बढ़िया सा होता है उस टाइम। और जब हाथ में दर्द होता है तो कमर पे बाल्टी ले लेते हैं और इसी तरह से डालते हैं। और अभी ये मूंगफली समर की है, हम इतना केयर किए लेकिन हमारी मिट्टी है, मट, खेत में मिट्टी कम रेत ज़्यादा है, तो इसीलिए ये, और इसको उन्नी भी लग गई थी तो इसलिए वो बहुत सारी जल गई, इसलिए पतला हो गया। लेकिन कोई बात नहीं, पतला भी बहुत अच्छे से आता है और हमारे घर साल भर के लिए हो जाए इतना तो ये आ ही जाएगा। और अपने शुरू से देखा है इसे और ये बहुत बढ़िया अभी ग्रो करने भी लगा है। और अभी जब इसको खाद डालेंगे और पानी भरेंगे तो ये बहुत बढ़िया आएगा। और अभी बीज भी तोड़ने को आ रहे हैं हमारे सीड्स, अनियन सीड्स के, तो ये भी बहुत जल्दी तोड़ना होता है, नहीं तो ये बहुत नाजुक सा होता है, ये नीचे गिर जाता है। इसीलिए उसको जब थोड़ा सा पक जाए ये सही से तो तभी हम निकाल लेते हैं इसे, ताकि वो बहुत अच्छे से रहे। और इसे भी हम, और जब भी हम जब भी यहाँ से गुज़रते कुछ भी काम करते अनचाही घास दिखी तो हम, मैं खुद नहीं, हम सब किसान लोग उसे उखाड़े बिना आगे नहीं निकलते, वो कितनी भी जल्दी में क्यों ना हो फिर भी। तो मैंने उसको भी हटा दिया। फिर अभी इसी तरह से हम पूरे खेत में आज डाल देंगे। और इसके बाद इसकी और भी बहुत काम करना बाकी है इसके ऊपर, तो वो भी करेंगे। और इसी तरह से हमारे खेत में काम चलता रहता है।
ये पौधा है ना, ये राजगिरा का है, जो हम उसकी राजगिरा पट्टी, राजगिरा लाडू बनाते हैं ना, ये देखो इसी को आता है वो। और फिर इससे हम लाई बना के, और ये बहुत सॉफ्ट है अभी, क्योंकि अभी ये अच्छे से पका हुआ नहीं। फिर उसके बाद इसमें बहुत सारे कांटे भी लग जाते हैं।
और इसी के बीच कुछ राजगिरा और सरसों के भी पौधे हैं जो बहुत अच्छे से आते हैं और
कृष्णा आदित्य कुठे आहे?
ती लपलेली मी तिला धरलंच नाही.
उसको भी हमने रख दिया है ताकि
मग ती बाहेर निघून जाईल ना.
हा हा.
मग मी तिला पहिले म्हणून
हमें थोड़ा सा सरसों और ये भी मिल जाए, क्योंकि अभी इसमें तन तृणनाशक फवारनी करते हैं
लपण टाकला आता लपायची होती. दोघातच.
तीन जण आहे ना.
तो उससे ये बिल्कुल भी मर जाते हैं, क्योंकि जो अनचाही घास होती है उसे हटाने के लिए वो स्प्रे करते हैं, तो उसके साथ जो हमें चाहिए होता है वो भी चला जाता है।
किती कोण कोण आहे? रुद्र पण आहे का? रुद्राचा भाऊ आहे तो यश. अच्छा.
बस जो मेन फसल होती है वही बचती है, बाकी सब जल जाता है।
आबाचा का?
और ये फसल को खाद डालने के बाद मैं जाने वाली हूँ हमारे आजी के घर और उनके लिए मैंने आज बहुत सारे ग्रेप्स लाए क्योंकि अभी ग्रेप्स का सीज़न चल रहा है और तो इसीलिए और अभी हम पहुँच भी गए और बहुत अच्छे से ग्रेप्स मिले। देखो मैं जाने पर बहुत खुश होते हैं और वो सब तुरंत इकट्ठा हो जाते हैं। बच्चे कंपनी मेरे साथ, अमृता और कृष्णा, वरद और हमारी भाभिया और हमारी क्यूट सी दादी माँ। और अभी हमने बहुत सारे ग्रेप्स लाए थे तो अभी उसको डाल के हम बहुत सारे मज़े से आंगन में बैठ के खाएंगे और अभी इसको अच्छे से पानी से वॉश करेंगे और फिर खाएंगे। और मैंने गमले में तो ये डाल दिया और अभी ऐसे बोल रहे थे कि गरम, फिर अभी सब बोले बाद में नहीं, अभी इकट्ठा खाएंगे सब। तो फिर से हमने डाल दिया और मैंने बोला पानी लाओ, फिर अच्छे से धोते हैं और फिर सब मिल के खाते हैं यहाँ बैठ के। और आपको पता है कुछ भी हो हम लोग ऐसे आंगन में बैठ के खाते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। और वो कब इतनी भी सारी चीज़ें क्यों ना हो खाने की, चुटकी बजाते ख़त्म हो जाती है, क्योंकि एक दूसरे के साथ जब खाते हैं तो खाने में भी मज़ा आता है और खाना भी बहुत अच्छे से जाता है। और अभी शाम का टाइम है तो अभी हमने चाय पानी नहीं करना है आज, हम लोगों को अभी सबके साथ ग्रेप्स खाना है और बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। और बच्चे भी बहुत खुश हो जाते हैं जब भी मैं आती हूँ यहाँ पर तो कुछ ना कुछ आते हैं तो बहुत भागे भागे आते हैं। तो सबको जब ऐसे बड़े बड़े दे दिए ना अंगूर, ग्रेप्स, हम लोग अंगूर बोलते हैं इसको, और मराठी में द्राक्षे, तो महाराष्ट्र में नासिक में तो बहुत बड़ा द्राक्ष आते। यदि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना। हम फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।